हेलो दोस्तों, हम आप पहुँचे हैं fear the walking dead के सीजन टू की ओर। सीजन टू की ओर बढ़ने से पहले मैं एक बार आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और जो बेल आइकॉन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहेंगे। लॉस एंजलिस में बीमारों की बढ़ती हुई संख्या को देखकर मिलिट्री ने उसके ऊपर बमबारी करना शुरू कर दिया था। ये देखकर ट्रेविस और मेडिसिन स्ट्रैंड के साथ एबिगेली पर बैठकर उस शहर को छोड़कर बाहर निकल जाते हैं। वो सभी लोग लिसा की बॉडी को अपने साथ एबिगेली के ऊपर लेकर आ चुके थे। उन लोगों ने लिसा की बॉडी को ओशन के अंदर दफनाने के बारे में सोच लिया था। तभी उन लोगों को रास्ते में सर्वाइवर्स की एक बोट दिखाई देती है। सभी लोग स्ट्रैंड से उन लोगों को शिप पर लाने के लिए कहने लग जाते हैं, जबकि स्ट्रैंड उन लोगों की मदद करने से साफ मना कर देता है। स्ट्रैंड सभी लोगों को बताता है कि उसने सैन डियागो पर जाने की पूरी प्लानिंग कर ली है। स्ट्रैंड के कहने पर एलिशिया रेडियो पर काम करने लग जाती है। एलिशिया रेडियो पर इधर उधर की फ्रीक्वेंसी को कनेक्ट करने की कोशिश करती है, तब उसे चारों ओर से आती हुई कुछ आवाजें सुनाई देती है। इसी बीच एलिशिया का एक और सर्वाइवर जैक से कांटेक्ट हो जाता है। एलिशिया और जैक एक दूसरे के बारे में रेडियो पर बात करने लग जाते हैं। डैनियल को अपनी वाइफ क्रिसेल्डा की मौत का पता चल चुका था और वो इस कारण बहुत ज्यादा दुखी था। क्रिस भी लिसा की डेथ के कारण बहुत ज्यादा अपसेट था। क्रिस और डैनियल अपने अपने लॉसेस को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं और उन लोगों के बीच में एक अच्छी बॉन्डिंग बन जाती है। स्ट्रैंड लगातार एबिगेली को एक डायरेक्शन की ओर ले जा रहा था। मेडिसिन स्ट्रैंड के बढ़ते हुए स्ट्रेस को देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। वो इस बारे में डैनियल से बात करती है। डैनियल मेडिसिन को क्लियर करता है कि उसे स्ट्रैंड के ऊपर डाउट है और उसे वो अच्छा आदमी नजर नहीं आ रहा था। ओशन में वो लोग बहुत दूर तक निकल चुके थे। इसी बीच एक अच्छी सी जगह देखकर ट्रेविस लिजा की बॉडी को ओशन के अंदर फेंक देता है। क्रिस इस पूरे इवेंट से बहुत ज्यादा अपसेट हो जाता है। ट्रेविस क्रिस की इस हालत को देखकर उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन क्रिस तुरंत ही ट्रेविस को एक पंच मारता है और उसे लिजा की मौत का जिम्मेदार ठहराने लग जाता है। एलिशिया जैक से लगातार रेडियो के थ्रू कांटेक्ट में थी। उसे जैक से पता चलता है कि उन लोगों की बोट एबिगेली के कहीं आसपास ही है। जैक एलिशिया से अपनी मदद करने के लिए कहता है। एलिशिया जैक की हेल्प के लिए स्ट्रैंड से बात करने के लिए जाती है, लेकिन स्ट्रैंड उन लोगों की मदद करने से मना कर देता है। स्ट्रैंड मेडिसिन के पूरे ग्रुप से बहुत ज्यादा परेशान हो चुका था, क्योंकि वो रास्ते में आने वाले सभी सर्वाइवर्स को बचाने के बारे में लगातार उसे परेशान कर रहे थे। स्ट्रैंड उन लोगों के पूरे ग्रुप को धमकी देता है, अगर इसी तरह से उसके ऊपर सर्वाइवर्स की मदद करने के लिए प्रेशर दिया तो वो उन लोगों के पूरे ग्रुप को समुद्र में ही फेंक देगा। एलिशिया जैक को स्ट्रैंड के डिसीजन के बारे में बता देती है और वो उम्मीद करती है कि उसकी जैक से किसी न किसी तरह मुलाकात हो जाएगी। एलिशिया इसके बाद जैक से अपने पूरे कम्युनिकेशन को काट देती है। उसी रात को जब उन लोगों का पूरा ग्रुप डिनर कर रहा था, क्रिस अचानक ही बोट से नीचे गिर जाता है। निक तुरंत ही एबिगेली से नीचे कूद जाता है और क्रिस को ढूंढने के लिए चला जाता है। निक को बोट के नीचे बहुत सारे अनडेड तैरते हुए दिखाई देते हैं, जिन्हें देखकर वो बहुत बुरी तरह से डर जाता है। वो लोग देखते हैं कि वो अनडेड एक बोट के ऊपर से नीचे आए थे और उस बोट के ऊपर बहुत सारे बुलेट्स के निशान बने हुए थे। निक क्रिस को लेकर एबिगेली की ओर लौट कर आ जाता है। निक और क्रिस के बोट पर आने के बाद स्ट्रेंड उन लोगों को बताता है कि उन लोगों का लगातार एक बोट बहुत तेजी से पीछा करती हुई आ रही थी। स्ट्रेंड इस बारे में अपने पूरे ग्रुप को वार्न करता है। एबिगेली का पीछा एक बोट बहुत तेजी से कर रही थी। इधर निक बुलेट की होल वाली बोट से उसकी लॉगबुक को लेकर एबिगेली के अंदर आ चुका था। निक को उस लॉगबुक से पता चलता है कि वो बोट सैन डियागो को बिलोंग करती थी और उस बोट पर मिलिट्री ने हमला किया था, जिसके कारण उस बोट पर मौजूद सभी लोग मारे गए थे। मिलिट्री के हमलों के कारण ही उस बोट के ऊपर बुलेट्स के निशान थे। निक जानता था कि स्ट्रैंड सैन डियागो की ओर जाने की प्लानिंग बना चुका है। वो उस लॉगबुक के बारे में जानकर उस बारे में स्ट्रैंड से बात करता है। स्ट्रैंड उस वक्त निक की बातों पर ज़्यादा गौर नहीं करता। वो अभी भी अपना पीछा कर रही बोट से बहुत ज़्यादा परेशान था। वो अपने पीछा कर रही बोट के रडार से बचने के लिए अपनी एबिगेली को एक आइलैंड के किनारे पर लगा देता है। वो लोग आइलैंड पर पहुंचकर देखते हैं तो उन्हें दूर एक घर दिखाई देता है, जिसके अंदर से उन्हें कुछ लाइट्स फ्लैश करती हुई दिखाई देती है। डैनियल और ओफेलिया स्ट्रैंड के ऊपर नजर रखने के लिए एबिगेली के ऊपर ही रुक जाते हैं, जबकि ट्रेविस बाकी लोगों के साथ उस घर की ओर मूव कर जाता है। ट्रेविस की मुलाकात उस घर में मौजूद एक आदमी से होती है, जिसका नाम जॉर्ज गेरी था। जॉर्ज गेरी उस घर में अपनी वाइफ मेलिसा, अपने बच्चों वीला, हैरी और सेथ के साथ वहां पर रहता था। ट्रेविस को जॉर्ज के साथ बातों के दौरान पता चलता है कि मिलिट्री ने इस डिसीज को बढ़ते हुए देखकर वेस्ट कोस्ट के सभी मेजर शहरों के ऊपर बमबारी की थी। ट्रेविस और मेडिसिन अपने पूरे ग्रुप के साथ रात वहीं पर बिताते हैं। अगले दिन सुबह वो जॉर्ज की डेड्स को हटाने में और फेंस की रिपेयरिंग में मदद करते हैं। उसी रात को मेलिसा मेडिसिन को बताती है कि उसी ने फ्लैश लाइट के थ्रू उन लोगों को सिग्नल देने की कोशिश की थी। मेलिसा मेडिसिन को बताती है कि वो जानती है कि उस आइलैंड पर वो लोग ज़्यादा दिन तक सेफ नहीं रहेंगे और वो इसीलिए मेडिसिन की मदद चाहती थी। वो चाहती थी कि मेडिसिन विला और हैरी को अपने साथ ले जाए और उन लोगों की रक्षा करे। मेडिसिन को मेलिसा की इन बातों को सुनकर बहुत ज़्यादा आश्चर्य होता है। वो मेलिसा की मदद करने के लिए तैयार हो जाती है। मेडिसिन मेलिसा के बारे में ट्रेविस से बात करती है, लेकिन ट्रेविस मेलिसा की मदद करने से मना कर देता है। इधर डैनियल स्ट्रैंड के ऊपर शक करता था। वो स्ट्रैंड के एब्सेंस में उसके कैबिन के अंदर घुस जाता है। डैनियल को स्ट्रैंड के कैबिन में एक मशीन गन दिखाई दे जाती है। डैनियल को वहाँ पर एक मैप दिखाई देता है, जो कि मैक्सिको बाजा का था। डैनियल उस मशीन गन और मैप को देखकर स्ट्रैंड के ऊपर शक करने लग जाता है। उसे लगता है कि स्ट्रैंड का मोटिव कुछ और था। इधर निक को जॉर्ज के घर में घूमते हुए बहुत सारी मेडिसिन दिखाई दी जाती है। निक को उन मेडिसिन को गौर से देखने पर पता चलता है कि वो मेडिसिन पॉइजनस थी। निक उन पॉइजनस पिल्स को देखकर बहुत ज़्यादा डर जाता है। वो इस बारे में आकर ट्रेविस और मेडिसिन को बताता है। निक डाउट करता है कि जॉर्ज अपनी पूरी फैमिली के साथ सुसाइड की प्लानिंग कर रहा था। ट्रेविस निक की इन बातों को सुनता है और वो मेडिसिन के साथ मिलकर मेलिसा की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। तभी अचानक से वहाँ मौजूद सिचुएशन पूरी तरह से बदल जाती है। उन लोगों को पता चलता है कि विला ने गलती से उन पॉइजनस पिल को खा लिया था। उन पॉइजनस पिल को खाने से विला की डेथ हो जाती है और वो रिएनिमेट होकर मेलिसा के ऊपर अटैक कर देती है। ट्रेविस अपने पूरे ग्रुप के साथ हैरी को लेकर वापस एबिगेल तक आ जाता है। तभी उन लोगों के पीछे जॉर्ज का सबसे बड़ा बेटा सैथ आ जाता है। सैथ उन लोगों के सामने गन पॉइंट कर देता है और उन लोगों से हैरी को वापस करने के लिए कहता है। वो सभी लोग सैथ को देखकर मजबूरी में हैरी को उसे वापस कर देते हैं। स्ट्रैंड को यकीन हो जाता है कि अब उन लोगों का पीछा कोई भी नहीं कर रहा था। वो तुरंत ही अपने पूरे ग्रुप के साथ एबिगेली को लेकर वहां से रवाना हो जाता है। उन सभी लोगों को जॉर्ज से पता चल चुका था कि सैन डिएगो पूरी तरह से खत्म हो चुका था। वो लोग इस बारे में स्ट्रैंड से बात करते हैं। तब डैनियल उन सभी लोगों को बताता है कि स्ट्रैंड की प्लानिंग बाजा मैक्सिको की ओर जाने की थी। डैनियल के इस बात के रिवील करने से स्ट्रैंड उन सभी लोगों को बता देता है कि वो असली में बाजा की ओर ही जा रहा था और वहां पर उसकी पूरी सप्लाईज मौजूद थी। स्ट्रैंड ट्रेविस और उसके पूरे ग्रुप को अश्योर करता है कि वो उन लोगों का पूरा ध्यान रखेगा और उन्हें किसी भी तरह की तकलीफ नहीं होने देगा। उसी रात को अचानक ही एबिगेली में कोई खराबी आ जाती है। स्ट्रैंड इस बारे में ट्रेविस से हेल्प मांगता है। ट्रेविस एबिगेली को चेक करने के लिए ओशन के अंदर उतर जाता है। वो नीचे जाकर देखता है कि एबिगेली के वाटर ड्रेन पाइप में एक अनडेड फंस गया था। ट्रेविस ये सब देखकर उसकी क्लीनिंग करने लग जाता है। इधर निक, एलिशिया, क्रिस और डैनियल को एक प्लेन क्रैश हुआ दिखाई दे जाता है। वो लोग एबिगेली की लॉन्च बोट की मदद से उस क्रैश प्लेन से सप्लाईज लेने के लिए पहुंच जाते हैं। क्रिस को उस प्लेन के अंदर एक इंजर्ड सर्वाइवर दिखाई दे जाता है। वो सर्वाइवर क्रिस से कहता है कि वो उसे मार डाले। क्रिस उस आदमी की हालत को देखता है और तुरंत ही उसे मार डालता है। तभी वहाँ पर बहुत सारे अनडेड आ जाते हैं। उन लोगों का पूरा ग्रुप अनडेड से बचने के लिए इधर उधर हो जाता है। तभी डैनियल की मुलाकात एक और सर्वाइवर एलेक्स से होती है, जो कि डैनियल की वहां से निकलने में मदद करता है और उसे वापस लॉन्च बोर्ड पर लेकर आ जाता है, जहां पर डैनियल को क्रिस और एलिशिया मिल जाते हैं। सभी लोग उसी वक्त निक को एक और से आता हुआ देखते हैं। निक उस वक्त पूरी तरह से ब्लड में नहाया हुआ था। निक उन लोगों के पूछने पर बताता है कि उसने अनडेड के ब्लड को अपनी बॉडी के ऊपर लगा लिया था, जिससे कि वो उनमें से एक हो चुका था और अनडेड उसे इस तरह से पहचान नहीं पाए थे और वो अपनी जान बचाकर उस बोट तक पहुंच पाया था। वो पांचों ही लॉन्च बोट पर बैठकर एबिगेली की ओर लौटने लग जाते हैं। एलेक्स तभी डैनियल से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसके एक साथी जैक की जान बचाने में उन लोगों की मदद करे जो कि पास ही के एक बोट पर मौजूद है। वो सभी लोग जैक के पास पहुंच जाते हैं और उसकी राफ्ट को लेकर एबिगेली तक लौटकर आ जाते हैं। इधर ट्रेविस एबिगेली को पूरी तरह से रिपेयर कर चुका था। सभी लोग जैक और एलेक्स की मदद करना चाहते थे। वो इस बारे में स्ट्रैंड से बात करते हैं, जबकि स्ट्रैंड उन लोगों की मदद करने से मना कर देता है। स्ट्रैंड जैक की इंजरी को देखकर अंदाजा लगा चुका था कि वो उसकी इंजरी ठीक होने वाली नहीं थी और वो मर के रिएनिमेट हो सकता था। स्ट्रैंड इसे अपने लिए और अपने पूरे ग्रुप के लिए डेंजर मानता था। वो उन लोगों की मदद करने से साफ मना कर देता है। उन सभी लोगों में बहस होने लग जाती है। स्ट्रैंड के मना करने पर वो सभी लोग उन दोनों को उनकी लाइफ राफ्ट में बिठा देते हैं और उसे एबिगेल के पीछे बांध देते हैं, जिससे कि उन लोगों की बोट एबिगेली के साथ साथ सैन डिएगो की ओर मूव कर जाए। उसी आफ्टरनून को मेडिसिन देखती है कि स्ट्रैंड एकदम से आता है और वो उन लोगों की बोट की रस्सी को काट कर वहाँ से चला जाता है। उसी रात को निक ओशन के अंदर कूद कर समुद्र के किनारे की ओर चला जाता है। वहाँ पर उसका सामना बहुत सारे अनडेड से होता है। वो वहाँ पर मौजूद बहुत सारे मिलिट्री कैंप को देखता है। निक वहाँ पर स्ट्रैंड के कांटेक्ट लुइस से मिलने के लिए गया था। लुइस उन लोगों की मैक्सिको तक पहुँचने में मदद करने वाला था। निक की लुइस से मुलाकात हो जाती है और वो दोनों एबिगेल की ओर रवाना हो जाते हैं। इधर क्रिस ओफेलिया के साथ एबिगेली के डॉग पर मौजूद था। उसे एक राफ्ट पर एक फैमिली दिखाई दे जाती है जो कि बहुत ज्यादा परेशान थी। क्रिस और ओफेलिया उन लोगों को एबिगेल पर आने में मदद करते हैं। ये उसी लड़के जैक की फैमिली थी जिसका एलिशिया से रेडियो पर कांटेक्ट हुआ था। जैक का पूरा ग्रुप अचानक ही एबिगेल के ऊपर आकर वहां मौजूद सभी लोगों के ऊपर अटैक कर देता है और वो सभी लोग एबिगेल के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। स्ट्रैंड उन लोगों को अटैक करते हुए देख लेता है और चुपचाप एक लाइफ बोट में बैठकर वहां से निकल जाता है, लेकिन स्ट्रैंड की बोट अचानक रास्ते में खराब हो जाती है और समुद्र के अंदर डूबने लग जाती है। स्ट्रैंड एबिगेल से भागते समय अपने साथ एबिगेल की की भी ले गया था। हाइकर्स का लीडर रीड ट्रेविस को गन पॉइंट पर लिए हुए था। वो ट्रेविस से एबिगेली को स्टार्ट करने के लिए कहता है। रीड ट्रेविस के ग्रुप के सभी लोगों को बांध देता है और अपने लीडर कोनोर के आने का इंतजार करने लग जाता है। इधर जैक का एलिशिया से सामना होता है। जैक एलिशिया को अपना मोटिव बताता है और उससे अपने इंटेंशन के लिए माफी मांगता है। जैक एलिशिया को अपने साथ चलने के लिए कहता है।
वो अश्योर करता है कि वो लोग एलिशिया की फैमिली को किसी भी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। एलिशिया अपने सामने कोई और रास्ता न देखकर जैक के ऑफर को मान लेती है। इधर ट्रेविस एबिगेल को स्टार्ट कर चुका था। रीड और जैक का लीडर कोनोर वहां पर पहुंच जाता है। वो एबिगेल को बेस तक ले जाने का इंस्ट्रक्शन देता है। कोनोर एलिशिया और ट्रेविस को अपने साथ चलने के लिए कहता है। एलिशिया और ट्रेविस ये देखकर बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। जैक उन लोगों को अश्योर करता है कि उन लोगों की फैमिली को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। कोनोर और जैक ट्रेविस और एलिशिया को लेकर बेस की ओर मूव कर जाते हैं, जबकि रीड बाकी लोगों के साथ मेडिसिन और पूरे ग्रुप को लेकर एबिगेल के साथ बेस की ओर रवाना हो जाता है। इधर निक लुइस के साथ एबिगेल तक पहुंच चुका था। वो दोनों मिलकर एबिगेल और अपने सभी साथियों को आजाद करवा लेते हैं। रीड इस लड़ाई में बहुत बुरी तरह से घायल हो जाता है। निक रीड को बंदी बना लेता है। मेडिसिन लॉन्च बोर्ड की मदद से स्ट्रैंड की जान को बचा लेती है। वो स्ट्रैंड को वापस एबिगेल के ऊपर लेकर आ जाती है और उसकी इंजरीज को ठीक करती है। इस मोमेंट पर स्ट्रैंड्स के कुछ फ्लैशबैक्स दिखाए जाते हैं, जिससे हमें उसके बारे में कुछ जानकारी मिलती है। स्ट्रैंड एपोकैलिप्स से पहले एक रियल एस्टेट इन्वेस्टर था, जो कि एक हरिकेन कैटरीना के आने से अपना बहुत सारा पैसा गंवा चुका था। एक होटल में स्ट्रैंड की मुलाकात एक और इन्वेस्टर थॉमस से होती है। दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त बन जाते हैं और दोनों में आपस में एक रिलेशनशिप बन जाता है। थॉमस के ही थ्रू स्ट्रैंड की मुलाकात लुइस से होती है और वो सभी बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। स्ट्रैंड और थॉमस बाजा के ही एक घर में रहने लग जाते हैं। स्ट्रैंड को वहां से किसी काम से लॉस एंजलिस की ओर जाना पड़ जाता है। तभी एपोकैलिप्स आ जाता है और स्ट्रैंड लॉस एंजलिस में ही नेशनल गार्ड्स के हाथ में पड़ जाता है। स्ट्रैंड के अभी तक के लिए हुए एक्शन शो कर रहे थे कि वो बाजा में अपने फ्रेंड थॉमस से मिलने के लिए बहुत ज्यादा बेचैन था और वो इसीलिए एबिगेल के थ्रू बाजा की ओर मूव कर रहा था। रीड को बंदी बनाकर वो लोग उसके घावों की देखभाल करते हैं। उन लोगों को पता चलता है कि रीड पायरेट के गैंग के लीडर कोनोर का भाई है। डैनियल रियलाइज करता है कि वो लोग रीड के बदले ट्रेविस और एलिशिया को कोनोर से आजाद करवा सकते थे। एलिशिया और ट्रेविस को कोनोर अपने साथ बेस तक लेकर जा चुका था। वहां पर एलिशिया को जहाजों को लूटने की और उनके टारगेट का पता लगाने की ट्रेनिंग दी जाती है। एलिशिया अपनी फैमिली के बारे में जानना चाहती थी। वो जैक से फ्रेंडली होने का दिखावा करने लग जाती है। जैक एलिशिया को क्लियर करता है कि वो उसकी फैमिली के बारे में कुछ भी नहीं जानता था। तभी उन लोगों को एबिगेल के बेस पर आने की न्यूज़ मिलती है। एलिशिया को समय से पहले एबिगेल के बेस पर पहुंचने से यह महसूस होता है कि उसकी फैमिली को पायरेट के पूरे गैंग ने मार दिया था। वो जैक से इस बारे में बात करती है और उसे अपने वहां से बाहर निकलने में मदद मांगती है। जैक एलिशिया से प्यार करने लगा था। वो दोनों मिलकर बेस से एक बोट को चुराकर दूर कहीं जाकर साथ रहने की प्लानिंग बनाते हैं। ट्रेविस को बेस पर ही एक जेल में बंद कर दिया गया था।
वहाँ उसका सामना एलेक्स से होता है। एलेक्स ट्रेविस को बहुत बुरी तरह से परेशान करने लग जाती है। वो ट्रेविस को बताती है कि जब उन लोगों के ग्रुप ने उसे समुद्र में अपने साथी के साथ अकेला छोड़ दिया था, तब उसे मजबूरन अपने साथी को मारना पड़ा था और जैक के ग्रुप ने उसे ढूंढ लिया था और तब उसी ने जैक के ग्रुप से एबिगेल की लोकेशन को शेयर किया था। इधर एबिगेल पे क्रिस रीड को गार्ड कर रहा था। रीड क्रिस को देखकर उसके ऊपर टॉन्ट करने लग जाता है और उसे धमकाने लग जाता है, जिससे क्रिस बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। क्रिस रीड की इन सब बातों से इतना ज़्यादा चिढ़ जाता है कि वो रीड की गन को छीन कर उसे गोली से मार डालता है। क्रिस इसके बाद मेडिसिन से रीड के बारे में बात करता है। वो मेडिसिन को कहता है कि रीड मर के रिएनिमेट हो चुका था, जिसके कारण उसे उसे मारना पड़ गया था। मेडिसिन क्रिस की इन बातों को सुनकर चिंता में पड़ जाती है, क्योंकि अब उसे ट्रेविस और एलिशा की चिंता होने लग जाती है। मेडिसिन उसी वक्त रीड को रिएनिमेट होते हुए देखती है। वो समझ जाती है कि क्रिस उससे झूठ बोल रहा था और उसने रीड को अपने गुस्से के कारण मार डाला था। डैनियल रीड को इस तरह से रिएनिमेट होते हुए देखता है और उसके दिमाग में एलिशिया और ट्रेविस को छुड़ाने का एक प्लान आ जाता है। वो मेडिसिन को बताता है कि वो लोग रीड के फेस को कवर कर दें और उसे कुनूर को सौंप कर बदले में वो लोग ट्रेविस और एलिशिया को बचा सकते थे। मेडिसिन रिएनिमेटेड रीड को लेकर ट्रेविस और एलिशिया को छुड़ाने के लिए रवाना हो जाती है। मेडिसिन रिएनिमेटेड रीड को लेकर कुनूर के पास पहुंच जाती है। कुनूर रीड के बदले ट्रेविस को आजाद कर देता है। रीड जैसे ही कुनूर के पास पहुंचता है और कुनूर उसके सिर के बैग को हटाकर उसकी ओर देखता है, वो रिएनिमेटेड रीड को देखकर चौंक जाता है। रिएनिमेटेड रीड तुरंत ही कुनूर के ऊपर हमला करके उसे मार डालता है और वो वहां मौजूद कई और लोगों के ऊपर भी अटैक कर देता है। इधर जैक देखता है कि एलिशिया मिसिंग है। वो एलिशिया को चारों ओर ढूंढने लग जाता है। उसे एलिशिया एक बिल्डिंग की छत के ऊपर दिखाई देती है। एलिशिया भी जैक को देख चुकी थी। वो उसे चिल्लाकर बताती है कि वो जैक के साथ नहीं रहना चाहती थी और वो अपनी फैमिली के पास लौटकर वापस जाना चाहती थी। ये कहकर एलिशिया पानी के अंदर कूद जाती है। ट्रेविस और मेडिसिन जो कि पानी के अंदर बोट में मौजूद थे, वो दोनों एलिशिया को बाहर निकाल लेते हैं और वो सभी मिलकर वापस एबिगेल की ओर चले जाते हैं। स्ट्रैंड मैक्सिकन मिलिट्री को पैसे देकर वहां से निकलने के लिए अपने लिए एक सेफ पैसेज तैयार कर लेता है, लेकिन तभी एक गन फाइट शुरू हो जाती है जिसमें दो ऑफिसर और लुइस के अलावा सभी स्ट्रैंड के कांटेक्ट मारे जाते हैं। वो बचे हुए लोग किसी तरह से उन लोगों को वहां से लैंड तक पहुंचाने में मदद कर देते हैं। ट्रेविस और स्ट्रैंड अपने पूरे ग्रुप के साथ एबिगेल कंपाउंड की ओर मूव कर जाते हैं। रास्ते में उन लोगों का सामना बहुत सारे अनडेड से होता है। अनडेड का सामना करते हुए मेडिसिन जमीन के ऊपर गिर जाती है। क्रिस मेडिसिन के पास ही उस वक्त मौजूद था। वो मेडिसिन की उस वक्त कोई भी मदद नहीं करता।
एलिशिया क्रिस को इस तरह से देख लेती है और वो मेडिसिन के ऊपर अटैक करने वाले अनडेड को मार डालती है। वो सभी लोग एक कंपाउंड तक पहुंच जाते हैं। वो कंपाउंड एबिगेल फैमिली को बिलोंग करता था और अब उन लोगों के ग्रुप को उन लोगों की लीडर सीलिया लीड कर रही थी। उन सभी लोगों का वेलकम सीलिया करती है। सीलिया उन सभी लोगों को उन लोगों के वेपन्स बाहर ही रखने के लिए कहती है। स्ट्रैंड की मुलाकात वहां पर अपने दोस्त थॉमस से होती है। स्ट्रैंड देखता है कि थॉमस को बाइट कर लिया गया था और उसकी अब डेथ होने ही वाली थी। स्ट्रैंड थॉमस से बहुत ज्यादा प्यार करता था। वो रात वो दोनों एक साथ बिताते हैं। स्ट्रैंड थॉमस को मेंटली उसके आने वाली डेथ के लिए प्रिपेयर करता है। एलिशिया क्रिस से उसके मेडिसिन के ऊपर एक्शन न लेने के बारे में बात करती है। क्रिस एलिशिया की इस बात को इग्नोर करता है और उससे इस बात को किसी को भी न बताने के लिए धमकी देने लग जाता है। निक और सीलिया का आपस में आमना सामना होता है। सीलिया निक को बताती है कि वो अनडेड को मरा हुआ नहीं मानती है। वो मानती है कि वो उन लोगों के जीवन की एक नई शुरुआत है। निक सीलिया की इन बातों से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड हो जाता है और उन दोनों के बीच में एक अनजाना बॉन्ड बन जाता है। इधर स्ट्रैंड थॉमस की हालत को देखते हुए उसके साथ सुसाइड करने का मन बना लेता है। सीलिया स्ट्रैंड के इस डिसीजन से बहुत ज़्यादा खुश होती है। वो थॉमस और स्ट्रैंड दोनों के लिए ही कुछ पॉइजनस कुकीज बनाकर उनको दे जाती है। सीलिया डेड के रिएनिमेट होने को एक बहुत अच्छा प्रोसीजर मानती थी। इधर डैनियल को वहां मौजूद हालातों से उस जगह के ऊपर शक होने लग जाता है। वो रात होते ही कंपाउंड के अंदर इन्वेस्टिगेशन करने लग जाता है। डैनियल को वहीं पर एक सेल के अंदर बहुत सारे अनडेड दिखाई देते हैं। डैनियल उन अनडेड को देखकर समझ जाता है कि वो सभी एबिगेल फैमिली को बिलोंग करते थे और उस फैमिली के मेंबर्स थे। डैनियल इस बारे में सीलिया से बात करता है और वो सीलिया की बातों को सुनकर शॉक्ड रह जाता है। सीलिया को अपने किए के ऊपर कोई भी पछतावा नहीं था। वो अपनी सभी फैमिली मेंबर्स को इसी तरह से जीवित रखना चाहती थी। इधर एलिशिया मेडिसिन से क्रिस के बारे में बात करती है। मेडिसिन एलिशिया की इन बातों को सुनकर इस बारे में ट्रेविस से बात करती है। वो ट्रेविस से कहती है कि क्रिस बहुत ज्यादा भटक चुका है, उसे समझने की जरूरत है। मेडिसिन और ट्रेविस क्रिस को लेकर आपस में बहस करने लग जाते हैं। ट्रेविस ये मानता था कि वो हमेशा निक की मदद करने के लिए आगे रहता था, जबकि मेडिसिन का क्रिस की मदद करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। मेडिसिन ट्रेविस की इन बातों से बहुत ज्यादा डर जाती है। वो एलिशिया की सेफ्टी को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित थी। वो उस रात एलिशिया के पास ही सो जाती है। आधी रात को एक गन फायर की आवाज सुनकर एलिशिया और मेडिसिन की नींद खुलती है। वो दोनों अचानक से उठ जाते हैं। वो दोनों क्रिस को अपने बाजू में एक नाइफ पकड़े हुए खड़ा हुआ देखते हैं। क्रिस उन दोनों को उठा हुआ देखकर तुरंत ही वहां से भाग जाता है। अब हम लोगों को दिखाया जाता है कि गन शॉट की आवाज स्ट्रैंड की पिस्तौल से निकली थी, क्योंकि उसने थॉमस को गोली मारकर खत्म कर दिया था। थॉमस और स्ट्रैंड दोनों ने ही सीलिया की बनाई हुई पॉइजनस कुकीज को नहीं खाया था। अब इस बीच हम लोगों को एक और फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहां पर सीलिया अपने एक पूरे कम्युनिटी के साथ एक चर्च के अंदर मौजूद थी। सीलिया वहां मौजूद सभी मेंबर्स को पॉइजनस कुकीज को खाने के लिए दे रही थी। थॉमस को सीलिया की इन बातों का पता चलता है और वो उसे रोकने के लिए चर्च तक पहुंच जाता है। थॉमस चर्च तक पहुंचकर देखता है कि वो बहुत लेट पहुंचा था और वहां पर मौजूद सभी लोग कुकीज को खाकर मर चुके थे।